ये आन तिरंगा है ये शान तिरंगा है ये अर्मान तिरंगा है ये अभिमान तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है हर घर तिरंगा है नमस्कार मैं इशाद उबे और स्वागत करती हूँ आपका फ्राइडे एट माई गौफ के न्यू एपिसोड पर हर साल की तरह इस साल भी देशवासियों ने 37 स्वतंदरता दिवस को बड़े ही धूमधाम से बनाया आपको बता दे कि इसी बीज देश के मानिनी प्रधान मंतरी नेरेंद्र मोदी ने देशवासियों से हर घड़ पिरंगा अभियान से जुणने का अवाहन किया ताकि वो भी गर्फ के साथ देश की प्रती अपने प्यार को अन्य देशवासियों के साथ प्रकट कर सके प्रधान मंतरी मोदी का हर घड़ तिरंगा अभियान चलाने का उद्देश है देशवासियों के अंदर देशभत्ते की भावना को जागरत करना है इसके साथ ही राश्ट्री ध्वज के प्रती आदर भाव का प्रसार करना न्यू इंडिया के बारे में आपका क्या कुछ कहना है कैसा न्यू इंडिया चाहिए आपको अपने लड़ाई के शस्त्र अगरे अपन खरीद रहे हैं इंडिया में सबसे बारे मैं चाहता हूं कि यह अपने विश्व गुरू के अपना नंबर वन रहे और हर लोग अपने को माने क्या यह है इंडिया न्यू इंडिया बहुत बदल रहा है और न्यू इंडिया हमसे है अगर हम बदलेंगे बदलाव हमसे होना है हम बदलेंगे तो नया इंडिया भी बदलेगा तो शुरूवात हमें खुद से करनी है न्यू इंडिया हमारा देश मतलब की एक ज़दी में बहुत आगे जाएगा जैसे आपि देखे तो विश्व में अपना जो जैसे मोदी जी ने नारा दिया था सबका साथ सबका विकास और वही होता जाए यही हमारा नुव इंडिया के बारे में मकसद है और एक एक्सपेक्टेशन है। ब्यवस्था वे बहुत परिवर्तन हुआ है, मोधी जी के आने के बाद बहुत ब्यवस्था में परिवर्तन हुआ है। इस बार उन्हें परिवार जनों कहके बुला है, यह हमारे लिए फक्र की बाद है, वो पुरे देश को एक अपना परिवार समझते हैं और पुरे देश को एक जूट करने में उनका योगदान बहुत ज्यादा रहा है। बिलकुल परिवार इनका टॉट जैसे परिवार होता है मैं जो मुख्या होता है, वो उसको भूट हो चलाता है तो परिवार उसका तो अमरा देश भी मतलब पर दमदे मध्धको चला अदो परिवार है। और के मतलब वो अपने है उसके बच्चे ने बीवी ने जोन के लिए मतलब कुछ कमा के लिए जाएगा जो भी कुछ भी करता है देश के लिए करता है तो परिवारी है सिद्धी बात हमारे लिए करता है अबी 100% जो ऐलंटीन इनोंने बोला है, और उनने ने कहा है कि मैं अगले साल जो बाते किया हैं उनके, जो काम कहा पर आएगा उसके बारे में बात करूंगा यह बात बहुत अच्छी है, क्योंकि प्लान बनाना एक बात है, प्लान कहा तर गया उत्तरा कंपलेट किया, इसके बारे में बात करना बहुत बेडी बात है. बहुत जादा बहतर हुई है, I can say I feel more independent, हमें अपनी बात रखने का हमेशा सही एक प्लाटफॉम मिल जाता है, हम अपनी बात गवर्मेंट तक रख सकते हैं, और गवर्मेंट ने काफी बुमें इंपावर्मेंट को लेके नहीं चीज़े लेके आ रहे हैं, अजादी के अमरित कल्यांड कारे योजनाओं को शामिल किया गया है, आपको बता दे, इन सेल्फी पॉइंट्स पर जाकर आप एक सेल्फी क्लिक कर सकते हैं, और उसको माई गौफ डॉट इन पर पोस्ट कर सकते हैं, अच्छा आप ही बताईए, आप यहाँ पर सेल्फी क्लिक करवाई आपने बहुत अच्छा लग रहा है, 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 बहुत अच्छा यूनीक पॉइंट पर आईए और यहां पर फोटो क्लिक करके mygov.in पर पोस्ट करिए और इस अभियान का हिस्सा बनिये तो आज Friday at mygov पर बसित नहीं अभी के लिए आप मुझ को दीजे अजासत नमस्कार